नमश्कार आप देख रहे हैं हर्यान न्यूज एक्सप्रेस और मैं हूँ आपके साथ दीशा आई ये रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर कॉंग्रेस के वरिष्ठ नेता और हर्यान सरकार के पुर्व कैबिनेट मंत्री अर्मोहिंदर सिंग्चठा के बेटे मंदीप सिंग्चठा ने आज पिहोवा विधानसभा शेतर से अपना नमांकन पत्र दाखिल किया इस अवसर पर उन्होंने पिहोवा विधानसभा शेतर के जागरुक मतदाताओं से गुहार लगाई की वे उनके सिर पर हाथ रख कर अपना अशिरवात दे और उन्हें भारी मतों से विजाई बनाएं उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी के शिष नेतरतव का हार्दी का भार व्यक्त किया जिन्होंने उन पर आस्था जोता कर उन्हें पिहोवा से टिकर दी उन्होंने कहा कि वे कॉंग्रेस हाई कमान के साथ साथ पिहोवा की जनता की उम्मीदों पर खरा उतरेंगे मंदीप सिंग चठा ने कहा कि पिहोवा की जनता बीते 10 सालों से बढ़ रहीजन समस्याओं के कारण बहुत दुखी है विकास के मामले में पिहोवा बहुत पिछड चुका है वे अब यहां की जनता की भलाई के लिए ही सुनावी मैदान में आये हैं उन्होंने कहा कि पिहोवा की जनता देख चुकी है कि बीते 10 साल में भारती जनता पाईटी की सरकार ने पिहोवा में क्या विकास कारे करवाया है यहां के लोग जानते हैं की इस से पहले हर मोहिंदर सिंग चथा के कारे काल में पिहोवा में जबरदस्ट विकास कारे हुए हैं मन्दीप सिंग चठा ने कहा कि 2024 में हर्याना में पूरे बहुमत के साथ कॉंग्रेस की सरकार बनेगी और वे पिहोवा की जनतों को तमाम समस्याओं से निजात दिलाएंगे नामांकन दाखिल करने से अपुर्व पिहोवा के खुश्वंत पैलेस में स्थापित चुनावी कारियाले में बड़ी संख्या में पहुँच कर सभी आयू वर्ग के लोगों ने उन्हें हार्दिक बधाई देते हुए उनकी काम्याबी की कामना की इस मौके पर क्या कुछ कहा मन्दीप सिंग चठा ने आप खुद ही सुन लीजिए पिहोवा से हमारे कमवाद दाता विनायक दत्चर्मा की रिपोर्ट मेरे लीडर जो दिरू पंदर से उड़ाजी बहुत बहुत दनेवाद करता हुए जिनोंने मेरे मेरे आस्था वियाद करते हुए मुझे फिर से पेबस हिटिक दिक दिक नमांकन भर दिया है और किन-किन मुद्दों को लेकर आप चुना में उतरे हैं देखे जो पिछले दस साल का भजपा गराच है और पिछले उससे पीछे दस साल जो सरदर हर्वंदर सिंग चठा और भुबंदर सिंग उत्यागाराच था उसके बारे में तुल्णा हो रही है, हर जिगा तुल्णा हो रही है, कोई मुझे पसंद करे ना करे, मेरे समर्थक भी बहुत है, मुझे मेरे अलोचक भी कुछ होंगे, लेकिन जो अलोचक भी है, वो भी ये कहते हैं, जितना हर्पंदर सिंग जठा ने काम किया, उतना आज किसी ने काम ना तो क्या अब की बार जीत खासिल होगी? मैं तो यही चाहूंगा, क्या भी शेश मुटा रहेगा जिगा अब की बार आपकी होंगे? जी मेरा मुदा एक नहीं रहेगा, हर काउं के अलग मुदे है, शेहर के अलग मुदे हैं, और हमारे राज में हर जगा क्य दस साल में क्या होगा, इसकी तुलना जरूरी है, तो शेहरवासियों से यह पील करेंगे कि मेरे सिर पे हाथ रखे, ज़्यादा से ज़्यादा वोट डालके कांग्रस का विज़ेगा, अब की बार आप बहुत खुश नजर आ रहे हैं, हर बार की बार लगता है, कुछ ना क अब के बार खास होने वाला है, दो बर लटने के बार तीसने पर एक्स्पिरियंस होगी, हमारे फेस्बुक पेज को लाइक, फॉलो और शेयर करें, साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ताजा ख़बरों के लिए बेल आइकॉन को दबाना न भूले